नमस्कार, welcome to our channel chart with trade. इस हफ्ते का Chart Of The Week के लिए मैं एक ही स्टॉक सिलेक्शन किया हूं एंड इस स्टॉक का हम डिटेल्स में Price Action Analysis करेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आप चार्ट विद ट्रेड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। इस हफ्ते का जो Chart Of The Week स्टॉक है, स्टॉक का नाम है धुनसेरी वेंचर्स एंड आपके स्क्रीन के सामने जो चार्ट ओपन हुआ है ये ओपन हुआ है धुनसेरी वेंचर का एंड यहाँ पे जो मैं टाइम फ्रेम सिलेक्ट किया हूँ वीकली। देखिए बहुत एक पावरफुल सेटअप बना है। स्टॉक का प्राइस एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में जाने के बाद एक रेंज के अंदर लास्ट 22 मंथ से इस रेंज के अंदर कंसोलिडेशन हो रहा था। कंसोलिडेशन करने के बाद देखिए प्राइस ने यहाँ पे एक वेल डिफाइंड बाउंड्री बनाया है। जो ब्लू लाइन यहाँ पे मैं ड्रॉ किया हूँ ये हो गया स्टॉक के लिए एक well defined boundary. And last Friday को इस स्टॉक में अभी एक बार मूवमेंट देखने को मिल रहा है एंड जिस टाइप का मूवमेंट अभी देखने को मिल रहा है हाई प्रोबेबिलिटी के आने वाले टाइम में इस स्टॉक के लिए जो मेजर resistance यहाँ पे बन रहा है नियरली 270 के आसपास, उसी लेवल को ब्रेक करेगा एंड उसके ऊपर जैसे ही सस्टेन करेगा इस स्टॉक का प्राइस 450 के आसपास जा सकता है। ये तो हो गया वीकली स्ट्रक्चर। अभी मैं आपको डेली टाइम फ्रेम में दिखाता हूं कि किस टाइप का स्ट्रक्चर अभी बन रहा है। देखिए क्लियर कट प्राइस का जो ब्लू लाइन जा रहा है ना, ये बन गया है अभी के लिए resistance. इसमें breakout कंफर्म होगा जो प्राइस यहाँ पे 270 के ऊपर क्लोजिंग होगा। अभी तक क्लोजिंग हुआ नहीं है, ना कि breakout आया है, लेकिन हाई प्रोबेबिलिटी कि breakout आ जाएगा। इसीलिए अभी इनिशियली हम लो क्वांटिटी के साथ ऑटो टेस्ट क्वांटिटी ले सकते हैं एंड आने वाले टाइम में जैसे ही प्राइस यहाँ पे एक breakout कैंडल बनेगा उसके बाद हमारा क्वांटिटी को ऐड कर सकते हैं। अभी हम बिल्कुल भी फुल्ली क्वांटिटी नहीं ले सकते क्योंकि अभी यहाँ पे breakout आया नहीं है। लेकिन देखिए डेली टाइम फ्रेम में प्राइस यहाँ पे resistance के आसपास एक राउंडिंग बॉटम बनाने की कोशिश कर रहा है। हाई प्रोबेबिलिटी कि जो यहाँ पे राउंडिंग बॉटम बन रहा है ना, उसका स्विंग लो को यहाँ पे ब्रेक नहीं करेगा। तो आप यहाँ पे स्विंग लो के नीचे आपका एग्जिट पॉइंट डिसाइड कर सकते हैं, जो कि लेवल यहाँ पे नियरली बन रहा है 230 के नीचे। एंड हमेशा से आपका क्वांटिटी को मैनेज करना इंपॉर्टेंट है। एंड ध्यान रखिएगा अभी breakout आया नहीं है, breakout जब कंफर्म होगा तभी क्वांटिटी ऐड करेंगे, जो कि लेवल बन रहा है एबव 270 क्लोजिंग बेसिस के ऊपर वहां पे ऐड कर सकते हैं। अभी के लिए लो क्वांटिटी के साथ इसको प्री अटेम्प्ट हम कर सकते हैं। आई होप कि आप समझ पा रहे होंगे। इसका टारगेट क्या रखेंगे। टारगेट के लिए अभी मैं आपको वीकली टाइम फ्रेम में लेकर चलता हूं। देखिए इनिशियल टारगेट बनेगा इसका जो लाइफ हाई यहाँ पे बना है 340 के आसपास। पहला टारगेट बनेगा थ्री फिफ्टी, 340 का। सेकंड टारगेट के लिए अभी हम यूज करेंगे फिबोनाची एक्सटेंशन का, क्योंकि 350 के ऊपर यहाँ पे कोई भी सप्लाई डिमांड लेवल नहीं रहेगा, जिसकी वजह से हमको यहाँ पे यूज करना पड़ेगा टारगेट निकालने के लिए फिबोनाची एक्सटेंशन का। 340 पहला टारगेट, 440 नेक्स्ट टारगेट, जो कि 1.618 का फिबो लेवल।
440 एंड 340 इस दोनों टारगेट के लिए इस स्टॉक में हम एंटर कर सकते हैं। अभी के लिए वाटर टेस्ट क्वांटिटी के साथ जैसे ही breakout कंफर्म हो जाएगा उसके बाद हम क्वांटिटी वहां पे ऐड कर सकते हैं। और देखिए small cap mid cap index already थोड़ा एक्सटेंड मूव आ गया है, इसलिए आप क्वांटिटी थोड़ा लोअर साइड में लीजिएगा जब तक यहाँ पे breakout कंफर्म नहीं हो रहा है। breakout कंफर्म होने के बाद आप वहाँ पे क्वांटिटी ऐड भी कर सकते हैं एंड स्टॉप लॉस के लिए आपका रिस्क एपेटाइट को देखकर आप स्टॉप लॉस को प्लेस कर सकते हैं। देखिए स्टॉप लॉस के लिए ऐसा कुछ फिक्स रूल नहीं है, वो डिपेंड करता है हॉट trader का रिस्क प्रोफाइल के ऊपर। एंड देखिए जो कंपनी का मार्केट कैप है 906 करोड़ का, ओके, एंड करंट प्राइस चल रहा है 259 एंड बुक वैल्यू क्या है 754। देखिए स्टॉक का प्राइस अभी बुक वैल्यू से आधा से भी कम दाम में अभी चल रहा है। बुक वैल्यू है 750 का एंड करंट प्राइस है 259। प्राइस टू बुक वैल्यू यहाँ पे बन रहा है 0.34 का। आर ओ सी स्टॉक का 27.9 का, आर ओ है 23.1 का। डिविडेंड यील्ड 2% के आसपास है, ई पी एस है 154 एंड इस कंपनी के पास जो रिजर्व कैश है 2600 करोड़ का। एंड स्टॉक का पी चल रहा है अभी 1.67 एंड इंडस्ट्री का पी है 11। इंडस्ट्री, इंडस्ट्री का पी से भी स्टॉक का पी बहुत ही नीचे अभी चल रहा है। अगर हम सारा सिनेरियो देखेंगे तो जिस टाइप का टेक्निकल अभी कंसोलिडेशन ऑलरेडी हो चुका है लास्ट 22 मंथ से, प्रोबेबिलिटी हाई है कि प्राइस यहाँ पे एक बार अप मूव दे सकता है। बस हमारा काम है क्वांटिटी को मैनेज करना है, रिस्क को मैनेज करना। breakout आने से पहले हम लोअर क्वांटिटी ले सकते हैं एंड स्विंग लो के नीचे हमारा एग्जिट पॉइंट को हम डिसाइड कर सकते हैं। आई होप कि आप Details Analysis समझ पाए होंगे। अगर कुछ डाउट है वीडियो नीचे कमेंट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Thank you for watching.